Good morning all of you. बच्चों, आज से हम रिवीजन की शुरुआत करते हैं। आपको ये सारे रिवीजन रफ कॉपी में करने हैं और फेयर से मैच करना है ताकि आपको अपनी गलती पता चले कि हमने कौन से प्रश्न में या कौन से शब्द में गलती की है और उसका सही उत्तर या सही शब्द क्या होगा। तो बच्चों, आइए सबसे पहले हम हिंदी व्याकरण में लेसन वन का रिवीजन करते हैं। रिवीजन से पहले थोड़ा हम पाठ दोहरा लें। हमारा पहला पाठ है भाषा। आप जानते ही हैं कि हमारा प्रश्न भाषा क्या है। अपनी बात बताने और दूसरों की बात जानने का माध्यम ही भाषा है। भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। मुख से बोलकर प्रकट की जाने वाली भाषा मौखिक भाषा कहलाती है और लिखकर प्रकट की जाने वाली भाषा लिखित भाषा कहलाती है। अलग अलग देशों में अलग अलग भाषाएँ बोली जाती हैं। तो बच्चों, जैसे हम क्लास में रिवीजन करते हैं, ठीक वैसे ही हम रिवीजन में कुछ प्रश्न आपको दे रहे हैं और आपको कॉपी में करने हैं। पहला है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला, भाषा किसे कहते हैं? दूसरा, भाषा के कितने रूप हैं? तीसरा, मौखिक भाषा के चार उदाहरण दीजिए। चौथा, हिंदी भाषा की लिपि क्या है? पांचवा, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? लास्ट छठा, हमारी राष्ट्रभाषा क्या है? दूसरा प्रश्न है, सही या गलत में उत्तर दीजिए। पहला, पत्र लिखना भाषा का मौखिक रूप है। दूसरा, हम अपनी बात भाषा के माध्यम से बताते हैं। तीसरा, मोबाइल पर बात करना भाषा का मौखिक रूप है। चौथा, अंग्रेजी एक भाषा है। पांचवा, भारत में एक भाषा बोली जाती है। प्रश्न तीन है, मौखिक और लिखित भाषा के दो दो उदाहरण छांट कर लिखिए। और लास्ट में चौथा प्रश्न है, प्रदेशों का भाषा के नाम नाम लिखें। असम, गुजरात, पंजाब और कर्नाटक। अब आइए हम पार्ट दो, वर्ण और वर्णमाला का रिवीजन करते हैं। आपको पता है भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है। क्रम में लिखे गए वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर ग्यारह और व्यंजन तैंतीस होते हैं। दो व्यंजनों का मेल संयुक्त व्यंजन कहलाता है और दो व्यंजनों के मेल से बने वर्णों को संयुक्ताक्षर कहते हैं। तो चलिए हम इस पाठ में रिवीजन करते हैं। पहला, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए।
पहला प्रश्न है, वर्ण किसे कहते हैं? दूसरा, वर्ण के कितने प्रकार हैं? तीसरा, वर्णमाला किसे कहते हैं? चौथा, संयुक्त व्यंजन कितने हैं? नाम लिखिए। पांचवा, स्वर और व्यंजनों की संख्या कितनी है? प्रश्न दो, दिए गए संयुक्त व्यंजनों से दो दो शब्द बनाइए। छ, त्र, ज्ञ और श्र। क्वेश्चन तीन, संयुक्ताक्षर से बने तीन तीन शब्द लिखिए। और चौथा, इन्हें जोड़कर शब्द बनाएं। क, र, म। दूसरा, ड, र, म। तीसरा, प, र, थ, म। Thank you.